हेलो स्टूडेंट, सब सभी को आपके अपने प्यारे channel conceptual study with ritesh में एक बार पुनः स्वागत है। और यह वीडियो स्टूडेंट सबसे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स, एक नया डेट हमको मिला है आप लोग के एग्जाम डेट को लेकर के, जो कि semester 3 के लिए है, ठीक है, और विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हजारीबाग वालों के लिए है। तो स्टूडेंट्स वीडियो को पूरा अंत तक देखिए और चैनल में नए होंगे तो जरूर से सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि चैनल आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आएंगे इस चैनल में, तो आप लोग जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए स्टूडेंट्स, एग्जाम डेट के बारे में हम बात करने वाले हैं। आप लोग का जो एग्ज़ाम फॉर्म जो भरा रहा था वो लास्ट डेट क्या है स्टूडेंट्स? लास्ट डेट है 8 तारीख, ठीक है, 8 अप्रैल, ठीक है। तो अप्रैल है स्टूडेंट्स लास्ट डेट। तो आप लोग का एग्ज़ाम कब होगा? देखिए स्टूडेंट्स, Admit card आने में 15 दिन लगते हैं, तो देखिए 8 प्लस 15 कर लीजिए, ठीक है। Admit card आने में 15 दिन लगते हैं और Admit card आने के बाद 5 दिन भी लग सकता है, एग्ज़ाम स्टार्ट होने में 15 दिन भी लगता है, लेकिन अधिकतर स्टूडेंट्स 15 दिन लगते हैं, ठीक है। यानी एक सप्ताह से 2 सप्ताह लगते हैं एग्ज़ाम स्टार्ट होने में, मतलब, अ, 15 दिन पहले Admit card आ जाता है और एग्ज़ाम फॉर्म का जो भराने का लास्ट डेट आता है उससे 15 दिन के बाद Admit card आता है, ठीक है। और Admit card आने के बाद एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाता है 15 दिन के बाद। तो देखिए 8 तारीख यहाँ है, तो 8 प्लस 10 कितना हो जाएगा? 18 हो जाएगा। 18 में 5 अगर जोड़ा जाए तो 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 तारीख तक आप लोग का Admit card जो है सेशंस आ जाएगा। 23 तारीख, 25 तारीख, इतना दिन के अंदर आप लोग का एग्ज़ाम आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए एग्ज़ाम डेट के बारे में, एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होगा आपका? तो कभी-कभी देखा गया है कि 15 दिन में स्टार्ट हुआ है, कभी-कभी कम में भी स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो देखिए 25 तारीख के पहले तो आप लोग का एग्ज़ाम होगा ही नहीं, किसी भी हालत में नहीं होगा, क्योंकि देखिए Admit card आने में इतना टाइम पक्का लगता है, ठीक है, उसमें कोई भी किंतु परंतु नहीं है। तो 25 तारीख आप लोग को इधर ही चल गया, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स जो आप लोग का जो है ज़्यादा से ज़्यादा 5 दिन, यानी कि या तो 30 तारीख को स्टार्ट होगा या तो फिर 1 2 3 4 5 6 मतलब 10 तारीख के बाद, ठीक है। देखिए पहला रूल जो है सो फर्स्ट रूल में क्या बोलता है, फर्स्ट रूल के अनुसार हो सकता है कि आपका जो है सो 30 तारीख से स्टार्ट हो, यानी कि लास्ट डेट ऑफ अप्रैल, ठीक है, last week of April, last day of April, इस तरह से, या फिर स्टूडेंट्स आपका जो है सो 10 तारीख को स्टार्ट या फिर 8 तारीख को स्टार्ट हो सकता है। देखिए 8 तारीख को यहाँ बंद हो रहा है तो हो सकता है कि 8 तारीख से स्टार्ट हो जाए, ठीक है। जैसे देखिए कौन से महीने में स्टार्ट होगा, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, अभी चल रहा है मई, 8 मई से स्टार्ट हो सकता है आपका एग्ज़ाम, पूरा 99% चांस है, ठीक है। या तो 8 तारीख को स्टार्ट होगा या हो सकता है 28, लेकिन 25 के पहले आप लोग का नहीं होगा, ठीक है। 25 से पहले आप लोग का हो ही नहीं सकता। और देखिए Admit card जब मान लीजिए 25 को आता है या 23 को आता है या 22 को आता है, तो आपका तुरंत जो है सो 26 या फिर 27 या फिर 28 को एग्ज़ाम नहीं हो सकता है, ठीक है। इतना जल्दी एग्ज़ाम नहीं होगा Admit card आने के बाद। Admit card आने के 5 दिन के बाद, 10 दिन के बाद या फिर 15 दिन के बाद ही एग्ज़ाम स्टार्ट होता है, ठीक है।
तो देखिए स्टूडेंट्स, या तो तीस तारीख को स्टार्ट होगा, या तो आपका जो है सो दो तारीख को स्टार्ट होगा, या तो आपका आठ तारीख को स्टार्ट होगा, ठीक है, या तो चार तारीख को स्टार्ट होगा। लेकिन देखिए स्टूडेंट्स, दस तारीख के बाद होगा भी नहीं, ये याद रखिएगा, दस तारीख के पहले ही स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, दस से पहले ही स्टार्ट हो जाना है। तो ये बात आप लोग मन में ध्यान रखिएगा कि दस तारीख से पहले आप लोग का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाना है, ठीक है। किसी भी तरीके से आप लोग का दस तारीख के पहले जो है सो स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग तैयारी बुलंद रखिए, ठीक है। अभी आप लोग के पास एक महीने पूरा है, तो एक महीने में आप और सारा सब्जेक्ट को बढ़िया से पढ़िए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से मेरे चैनल में मिल जाएंगे आप लोग को, सिलेबस मेरे चैनल में मिल जाएंगे देखने को। अब अगर आप गेस पेपर लेना चाहते हैं तो हम तो बोलेंगे स्टूडेंट्स, जो फालतू में आप लोग इधर उधर के जो गेस पेपर में पैसे लगाते हैं, वो डायरेक्ट सी एस आर का गेस पेपर लीजिए, ठीक है। उसमें हम ऐसा नहीं कर रहे हैं कि हम मेरे द्वारा बनाया गया तो हम ही इसका बड़ाई कर रहे हैं, ऐसा बात नहीं। आप मिला कर देख लीजिएगा, ठीक है। आप फर्स्ट में एक ही गेस पेपर लीजिएगा, एक ही गेस पेपर लीजिएगा और जितने भी गेस पेपर है मार्केट में वो सारा को देख के लीजिएगा, ठीक है। किसका से ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आया है, मतलब पिछला बार भी आप लोग देख सकते हैं कि कौन से गेस पेपर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आया, उसके पहले भी देख लीजिए, ठीक है। और आज ऐसा नहीं है कि आज पहली बार हम गेस पेपर रिलीज़ कर रहे हैं या फिर मतलब रिलीज़ किए हैं, ठीक है, वो तो आप लोग को सेमेस्टर वन से ही मिल रहा है। तो देखिए आप लोग को मिला लेना है, ठीक है। आप लोग को जो ज़्यादा गेस पेपर समझ में आता है उसी को लीजिए। ऐसा नहीं है कि C S R guess paper आप लोग को समझ में नहीं आ रहा और ले रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है। C S R guess paper आप लोग के लिए स्पेशल समझने के लायक करके ही हम बनाए, तो हो सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए, ठीक है। अदर गेस पेपर्स की तुलना में आप लोग को ये ज़्यादा समझ में आएगा, ये मेरा कहना है। और वही क्वेश्चन रहेंगे जो आएंगे, मतलब कोई भी गेस पेपर इस तरह से नहीं कर सकता है, ठीक है, और कहना भी नहीं चाहिए क्योंकि स्टूडेंट्स को सारा टॉपिक को पॉइंट वाइज कवर करना रहता है। देखिए स्टूडेंट्स, सिलेबस तो सारा आपका कवर हो जाएगा इस गेस पेपर से। इस तरह के क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिलेंगे और पंद्रह से ज़्यादा क्वेश्चन रहेंगे भी नहीं, ठीक है। पंद्रह से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रहेंगे किसी भी सब्जेक्ट में, ठीक है, उससे कम हो सकते हैं और उसका आंसर रहेगा स्टूडेंट्स, ठीक है। और इसके अलावा कोई भी किसी भी तरीके का अ, इसके अलावा कुछ भी नहीं रहेंगे। तो स्टूडेंट्स आप लोगों को गेस पेपर डायरेक्ट समझ में आने वाला है, ठीक है, और बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आने वाला है। तो आप लोग ज्वाइन कीजिए ग्रुप्स को और सारे गेस पेपर को लीजिए, ऑनलाइन ही मिलेगा अभी, ठीक है। वो भी फ्लिपकार्ट वगैरह में नहीं आया है और ऑफलाइन तो खैर मिल ही नहीं सकता क्योंकि हम छपवाए ही नहीं है इतना जल्दी में, तो कहाँ से मिलेगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये सब कंडीशन है, ठीक है। बाकी आप लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात किया जाए तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को इस चैनल में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से भी पढ़ लीजिएगा और गेस पेपर को भी पढ़िएगा, क्योंकि देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जान लेने से नहीं होता है, ठीक है, उसको लिखना भी पड़ता है वहाँ जाकर, किस तरीके से आपको आप लिखेंगे जो पूरा में पूरा नंबर मिलेगा, ठीक है।
तो आपको क्वेश्चन जानने से या क्वेश्चन जान लेने से, उसके बारे में पढ़ लेने से नहीं होता है, किस तरह से लिखना है, कौन से चीज़ को लिखना है, कौन से चीज़ को छोड़ना है, उससे भी नंबर मिलते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो बाकी मेरा तो सपोर्ट रहेगा ही, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को, और इसमें भी बहुत कुछ देखने को मिलेंगे, क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।